नमस्कार जै जोहार न्यूज 18 मधिप्रदेश शतीजगड के कारिकरम बाड़ते शतीजगड नवादुर्ग में आप सभी का बहुत स्वागत है आप सबके प्यार ने हमें बनाया है नमबर वन न्यूज 18 मधिप्रदेश शतीजगड ना सिर्फ टेलिविजिन बलकि जिए शतीजगड प्रदेश लगातार उन्नती कर रहा है आज हम है दुर्ग समभाग में और यहां से हमने अलग-अलग वर्ग और पेशे से जुड़े अलग-अलग लोगों को बुलाया है जिन लोगों ने यहां के लिए बहुत काम किया है दुर्ग समभाग के लिए करती हुमारे न्यूज 18 चतिसगर के एडिटर मिस्टर अभिशेक शुकल को और साथ ही हमारे मुख्य अतिथी माननिय श्री ताम्रद्वज साहु जी हमारे बीच आ चुके हैं मैं मंच पर उन्हें भी आमंत्रित करती हूं जोरदार तालियों के साथ स्वागत कीजे हमारे मु मैं भी दिमाग में चल रहा है कि प्रिशी मंत्राला मिला है तो किस तरीके से आगे चलना है कुछ बात्चित आपकी भी हुई होगी खेती किसानी से जुड़ा व्यक्ति हूं तो किसानों के सुविधा के लिए जितना बहतर योजना बनाया जा सकेगा वरतमान में जितनी योजनाए संचालित हैं माननी मुक्य मंत्री भूपेज बगहल जी की नेतरित में इन वर्सों में जितनी योजनाए हम लोगों ने खुशना किया था, मानि मुख्यमंदरी जी तत कालिन समय में प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्स थे, किसानों की करजा माफी से सुरू करके, किसानों की धान खरीदी पचीसों से सुरू करके, जितना भी हम लोगों ने आगे बढ़ाए योजना, चाहे वो सीचाई से स संबंदित हो, रीन से संबंदित हो, खाद्य से संबंदित हो, बीच से संबंदित हो, किसानी एक ब्यापक छेत रहे, और उसमें बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे विंग्स हैं, तो उन तमाम चीजों की और जितनी योजनाय बनी हैं, उसमें और बेहतर हम 36 गड़के कि इंसानों के लिए क्या कर सकते हैं वो जरूर करना चाहेंगे अब बहुत जल्ड चुनाओं में भी जा रहे हैं आप लोगों पिछली बार जो मैनिफेस्टों में आप लोगों ने रिडम माफी की बात की थी या समर्थन मुले का दिक्र किया था वो एक बड़ा एहम पैमाना रहा था यहां तक पहुँचने के लिए क्या इस बार भी कुछ खास तैयारी कर रहे हैं विपक्ष को काउंटर करने के लिए वो भी बहुत तैयारी कर रहे हैं मुझे लगता है कि इन वर्सों में हम लोगों ने जो किया है विसेश तैयारी करने की हमको हमारी सरकार को हमारी पार्टी को कोई आवस्ष्थता नहीं है. हम लोग नीचे तक पहुँचे हैं अपनी ओजनाओं के माद्यम से जिसे छोटी सी बातमालो किसान की, किसान का करजमाफ कर दिये, धान खरीदी कर रहे हैं पच्चीसों में, तो इसमें बड़े किसान भी आते हैं, छोटे किसान भी आते हैं. अब कोई गरीब व्यक्ति जिसक के पास एक डिसमिल जमीन नहीं है. अगर वो हमसे प्रस्न करें कि किसानों के लिए कर हमारे लिए क्या, तो साथ हजार रुपिया वार्शिक भू में किसक मजदूर योजना लागू किया गया. देखिए, पैंसन साड़े तीन सुर रुपिया मिलता है. लेकिन इस योजना क तो 500 रुपिया से ज्यादा रासी हम हर महिने देंगे. मतलब 7000 साला ना. तो हर वर को हमारे पास प्रदेश का कोई एक व्यक्ति ऐसा नहीं है जो ये कहे कि मेरे लिए योजना नहीं बनी. अरब पती व्यक्ति भी अगर इस प्रदेश में रह रहा है. वो अगर कहे तो मैं बिजली बीलहाव की योजना का लाब उस अरब पती को भी मील रहा है. तो गरीब आदमी से लेकर अरब पती तक हमारी योजना बनी है. और बह़ाबर उसका लाब उस तक जाANA है. तो मेरा बड़ा इस सपस्ट कहना है कि हमारी सरकार बनने के बाद हम लोगों ने से काम किया वो अदिभूत है अलोकिक काम है इसकी तूलना और इसका मुकाबला कुछ नहीं हो सकता ग्री मंत्राले भी आपके पास है बहुत ऐहम मंत्राले 96-गर की लिहाद से खास थर क्योंकि नक्सल प्रभावित इलागा माना जाता है बस्तर अंचल के आदिवाशियों को हल पकड़ाएं की बंदूग हमको निरना ये करना है और हमारी सरकार ने निरना लिया है कि हम बस्तर अंचल के आदिवाशियों को बंदूग पकड़ाने के बजाए हल पकड़ाएंगे और उसका बड़ा तरीका जो जमीन बड़े बड़े फैक्टरी वालों ने लिया था, उसको हम लोगों ने वापस किया, सामुहिक वन भूमी के पटे हम लोगों ने दिये, व्यक्तिगत पटे भी हम लोगों ने दिये, जंगल में जो कब्ज़क करके रखे रहते हैं आजवासी, उसके पटे हमने दिये, अब उसमें वो धान ले रहा है, रागी ले रहा है, कोदो कुट की ले रहा है, कलपना करेंगे, कि बस्तर का काजू विदेसों में जा रहा है, ट्राई अप करके, ये आज हम ये कहें, मातर साड़े तीन साल में हमारी सरकार ने किया है, उस बस्तर जो राइपूर के एरपोर्ट में उतरने पर लोगो में और हम लोगों के, हमारे सरकार की और जनाओं के कारण हुआ है, ये बात मैं कह सकता हूँ, धर्मस्व मंत्री भी हैं अप, धर्मस्व मंत्री हैं और काफी धार्मिक भी हैं, क्योंकि आपके करियर में भी एक ग्रोथ का बड़ा करण, रमायन पार्ट वगर में आप पट रहे हैं, आप लोग क्या सोच रहे हैं? माननी मुख्य मंत्री जी से मैंने चर्चा की उनके निर्देश पर, विधान सभा में पहला बिल, 36 गड़ के विधान सभा में, पहला बिल मैंने पेस किया, राजीम महा कुम को पुना वापस राजीम माघी पुन्नी मेला करने का, और आपको बता दूं, 14 करोड खर्च होता था, अब मैं तीन करोड में राजीम माघी पुन्नी मेला खर्च करता हूँ, उसी राजीम माघी पुन्नी मेला और उससे बेहतर कारिक्रम करते हैं हम, तो धर्मस विभाग, हम लोग बहुत बस्तर अंचलों में सेवादार मान के मान दे में वृद्धी हम लोगों ने किया, पुजारियों के मान दे में हम लोगों ने वृद्धी किया, दामय खड़ा एक बहुत बड़ा कबीर पंतियों का धार में किस्तल है, बाइस करोड के लागत से कबीर सरोवर का हम लोग निर्मान करने जा रहे हैं, गिरोत पूरी हमारा सतनामी समाज के लोगों का एक पवित दिर्धार में किस्तल है, वहां भी हम लोग बड़े-बड़े काम कर रहे हैं, जहां जहां भी इस प्रकार के हमारे धर्मस्व के द्वारा, जितने मंदिर हैं, जिरनो द्वार उसका करना है, वो हम करते जा रहे हैं, धर्मस्व के द्वारा वास्तविक काम हम लोग कर रहे ह जो धर्म जिसको कहा जाता है उस दिसा में जो सही काम होना चाहिए हमारी सरकार में हम लोगों ने वो काम भी सुरू किया है। इस संभाग की बात कर लेते हैं दुरू की बहुत निगम का वादा आपने किया था बहुत तेजी के साथ आज भी लोग याद करते हैं आपके कहने पर निगम आप यहां पर आपने बना दिया है। अभी कोई दर्शकों में से मुझे पूछ रहा था क्या महान अगर पालिका जैसा भी कुछ सोच रहे हैं भविश्य में ऐसा संभाव है। और हम लोग विश्वास को मजबूती देने में भी हम सफल हुए हैं, सुरक्षा में भी सफल हुए हैं और विकास में भी सफल हुए हैं। तूरिजम का भी बहुत स्कूप यहां पर देखते हैं, परटन भी आपके पास है। क्या देखते हैं अगले कुछ सालों में टूरिस्ट या परेटन के नक्षे पर देश भर में 36 जगा बना पाएगा, किस तरीकी की सोच है आपकी? हमारे पास है जगा कि भगवान राम बनमास काल के 14 साल में 10 साल 36 गड़ में गुजा रहे हैं और इस 10 साल में वो लगभग 75 जगा गए हैं उन में से जहां जहां रुके हैं उन में से अभी हम लोगों ने 9 इस्थानों को चिन्हांकित किया जस्पुर कोरिया से लेके रामा रा को हम लोग अभी बना रहे हैं जिसमें माता कोसलिया का एक मातर मंदिर पूरे भारत वर्स में 36 गड़ में चंद्खुरी में हैं उसका 48 करोड की लागस से हम लोगों ने विकास किया है विकास अंतिम चरण में हैं बहुत बढ़िया बना हैं 10 साल वनमास काल का भगवान रा जीत किया है और वो सारी उनमें से 9 जगों को रामवन गमन पत के रूप में हम लोग विक्सित कर रहे हैं राजीम को सिवरी नरायन को अभी चंपरन को भी हम लोगों ने दस्वाइस तल ले लिया हाथ में उनके विकास के लिए भी हम लोग अभी 25 करोड रुपिया का लाग चल रही है वाटर एडवेंचर की भी हम लोग तैयारी कर रहे हैं बड़े बड़े जो हमारे डेम हैं उनमें जहां बारो माह पानी रहता है उसमें कुछ नेचरल भी जैसे बस्तर अंचल जहां फारिस्ट इलाका है एक किलोमेटर के रेडियस को हम तार घेरा से घेर दें ब लोगों को अगर एक हपता पंदरा दीन महिना दीन भी आप पर यटन करना चाहें तो 36 गड़ में उतना जगा हम लोगों ने बना दिया है दुर्ग को लेकर आप क्या सोचते क्या सोच आप यहां के सांसत भी रहे हैं अब तो मंतरी भी हैं पिछले साठे तीन चार साल या सोचते कि कैसा डेवलफ होला चाहिए यह संभाग एक दिन माननी मुख्यवंदर जी के पास में बैठके बैठा था मैंने उनसे कहा कि आप भी दुरुख से हो मैं भी दुरुख से हूँ आपकी राजनीद भी दुरुख से सुरू ही मेरी भी राजनीद दुरुख से हुई म नहरुनगर के आगेज बुर्दौारा है. वहाँ से बटालियन से लेके, वाई से ब्रीश से लेके, और मालवी चौक से लेके, पटेल चौक से लेके, मिनि-माता चौक तक जाने के लिए, होरलेंस टड़क के, एक स्कीम मैंने बनाया. फिर मालवी चौक से जेल के पास तक के चौक के लिए एक स्कीम बनाया, जेल की रहा से लेके मिनी माता तक महराजा चौक के लिए एक स्कीम बनाया, कुछ आंतरिक सड़कों के लिए भी बनाया, उसमें एक हम लोगों ने सुरू किया बड़ी चीज को और अभी बन रहा है, द ने हाथ में लिया, सास की करन किया, तो इस प्रकार की सारी चीजों, मैं उद्याने की विसिद्याला इंडर ब्रीज की बात हो, सारी दिसा में, कोई ऐसा चेतर नहीं है, जिसके काम यहां आवस्यक है और वो हम लोगों ने नहीं किया हूँ कुछ इक्षा है रहती है जो आपको लगता है हाँ अधूरी रह गई यह करना चाहिए आने वाले समय में करूँगा एक बड़ी इच्छा है स्री रामधाम निर्मान की चाहता हूँ 15-20 कड के एरिया में एक स्री रामधाम बने भव्य मुर्ती हो भगवान राम की और गुरुकुल की व्यवस्था हो गौसाला की व्यवस्था हो बारो माह वहां यग्य हवन प्रवचन संसकार की सिक्छा ये सब चलता रहे तो इस प्रकार की एक बड़ी इच्छा है मैं मुलता राजनितिक व्यक्ति नहीं हूँ पहले भी बोल दिया चार बार विधायक एक बार संसद हूँ पर राजनितिक नहीं हूँ मूरुरु से मैं समाजिक हूँ धार्मिक मेरी रूची का विशा है तो एक बड़ी इच्छा है इस वर की कृपा हो जाए तो वो अगर हो जाए तो जरूर वो करना चाहता हूँ उस दिशा में कदम तो उठा है रस्त की पंजियन हो चुका है रमायन में कहा गया है बड़े भाग्य मानुस्तन पावा सुर्दूरलब सद्ग्रम्थाई गावा साधन धाम मोक्सकरद्वारा पाइन जे परलोग समारा तो मैं अपने इस मानो जीवन की अंतिम इच्छा और सबसे बड़ा काम वो हो जाए तो मैं सम्झूंगा बहुत बड़ा चीज हो गया बहुत बहुत शुक्रिया इस मंच पर आने के लिए आपको आपको भी आपके चेनल को बहुत बहुत बढ़ाई बहुत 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 धन्यवाद अब मैं रिक्वेस्ट करूंगी हमारे न्यूज 18, 36 गड़ के एडिटर मिस्टर अभिशेक शुक्ल से कि वो माननिय मंत्री जी को स्मृती चिन भेट करें बहुत बहुत धन्यवाद माननिय मंत्री जी का और अगले सेशन के लिए मैं बुलाना चाहूंगी मेरे वरिष्ट सहियोगी मिथिले श्ठाकूर को के मंच पर आये और उनके साथ ही आमंतरित करना चाहूंगी बिलाई विधायत Mr. Devendra यादव जी का जोर्दार तालियों की साथ स्वागत कीजिए Mr. Devendra यादव जी का दिविधिस सवागत आपका और आपने एक रिकॉर्ड बना है कि सबसे कम उम्र का आप महापर बने और इसके बाद में लगाता है आप सफलता के पायदान में चड़ते गए और विधायक है विलाई हम आपने कैसा लगता है एक छोटी सी उम्र में इतनी बड़ी सी मेधारी निपाई ऐसा कोई बैक्राउ पनकर ही पहुंचा तो यह विलाई वास्यों का धन्यवाद करूंगा मैं उनी के इसने प्रेम से हूँ बड़ी जिमेदारी आपको मिली तो सबसे पहले चैलेंज क्या था यहां पराव उसको उस चैलेंज को स्विकार करती हुए आपने किस तरह सबर्ग किया विलाई के डि कर्षास्निक थी प्रशाचनिक कारवाईयां कि इस तरीके से होती है यही चुनोती मेरे मेरे से खुच से थी खुच से शीखने की थी तो मैंने इस चुनोती को स्विकार किया हमने देखा कि किस किस dedim से हमारे कि शहर में जो हमारी बेहने हैं माता हैं वो काम करना चाहती हैं तो उनके लिए रोजगार के अच्छे आफसर मिले इसलिए हमने मदस मार्केट की शुरुबात की वहीं बिलाई गार्मेंट फैक्टरी बिलाई में पहली बार खुलने वारी है जिसमें लगवक एक हजार महिला को रोजगार मिलना है हमने देखा कि हमारे जो यंग बच्चे हैं जो यहां पर अच्छी पढ़ाई कर रहे हैं इंजीनियरिंग कर रहे हैं और सब कुछ करने के बाद वो कहां जा रहे हैं बैंगलोर जा रहे हैं पूने जा रहे हैं हैं हैदराबाद जा रहे हैं और क्या कर बहुत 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 दन्यवाद आप दोनों का और मैं फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूंगी हमारे न्यूज 18 चतिसगर के एडिटर मिस्टर अभिशेख शुक्ल से कि प्लीज वो स्टेज पर आए और स्मृती चेन न भेट करें अगले सेशन के लिए मैं चाहूंगी मिथिलेश जी अमारे साथ कंटीन्यू करें और मैं मंच पर आपकी जोरदार तालियों के साथ बुलाना चाहूंगी राजेंद्र साहू जी को जो जिला सहकारी गेंद्री बैंक मर्यादित के अध्यक्ष हैं और इनकी साथ ही मैं मंच पर आमंतरित करती हूँ मुकेश चंद्राकर जी को जो जिला अध्यक्ष कॉंग्रेस से हैं सत्ता और संगठन में तालमेल बिठाने के एक बड़ी जिमेदारी मुकेश जी आपकी कंदी पे मुकेमंतर जी ने दी है कितना चैलेंजिंग है ये और कितने किस तरह से कारी करने हैं मैं एक समान्य दिशा में और शमान्य तरीके से ही काम करते जाता हूँ और इसमें मुझे भिलाई में वैशाली नगर में रिसाली में यहां कि हमारे जितने सिनियर लिडर्स हैं तो लोगों के समान्य जी सहा है और बड़े अच्छे से सहयोग मिलते जारह है जिसकी वज़े से मैं लोगों के साथ रह के समझे से बिठा के कर्म काम कर पा रहा हूँ राजिन साउजी से सवाल मेरा होगा किसानों की सरकार कहलाती है और जिला सहकारी के इंद्री बैंक एक महत्पून जिम्मिदारी निभाता है किस तरह का देखते हैं आज किस तरह के बदलाओ आप इसमें नजर आते हैं जब से मानने भुपेज बगेजी मुख्यमंद्री बने है क्रिशी के साथ साथ सहकारता को भी बढ़ावा दिया जा रहा है और दोनों को जोड़ने का काम किया जा रहा है आज हमारी जो जो नर्वा गर्वा घुरुवा वारी है चाहे नर्वा के माध्यम से हम जन समर्धन की बात करें पुरे प्रदेश में लगबख 20,000 से अधिक गाउं है और 32,000 से ज्यादा हमारी नर्वा है उसमें 35,000 नर्वा को treatment का काम चल रहा है उसों सबंदर करने का काम चल रहा है दूसरा गर्वा गोबर खरीदी का काम ये हमारी सरकार कर रही है गोबर खरीदी पुरे हिंदुस्तान में पहला राज्य है जहां दो रूपे किलो गोबर खरीदी हो रही है और तीसरा वर्मी कंपोश हम वर्मी कंपोश बनाने का काम हमारी सरकार कर रही है गोठान योजना आई तो कहने का मतलब जितनी भी योजना है वो खाली दिखाने के लिए नहीं है किसानों को तो मजबूत किये आज किसानों के जेव में पैसा है कर्द से नहीं डूबे हैं पहले बैंक की मांग नहीं होती थी आज जहां जाते हैं माननी मुख्य बंदी जी या दूसरे लोग वहां किसान बोलते हैं कि हमको बैंक दिया जाए पूरी कमीटी जो है पूरी कांग्रेस की टीम जो है निरंतर बूत इस तर पर जाके हर वार्ण में जाके निरंतर प्रया इस पर वर्क कर रहा है तो चुनावी वोट वाली बात नहीं है हम लोग सुरू से ग्राउंड में थे आज भी है और चुनाओ तक क्या चुनाओ के बाद भी ग्राउंड लेवल पर ही रहेंगे चले राजन जी आपको और मुकर्ष जी आपका बहुत-बहु अगले सेशन के लिए मैं चाहूंगी मिधिलेश जी अमारे साथ कंटीनू करें और मैं मंच पर आपकी जोड़दार तालियों के साथ बुलाना चाहूंगी भिलाई नगर रिगम के महापार मिस्टर नीरश पाल जी को नीरश पाल जी का स्वागत है आप लंबे समय से पाड़िशत रहे और अब एक महापार की जमिदारिया निभार है बिलाई नगर निगम को देखा जाता है कि दो भागों में बटा हुआ है तो ऐसा आप किस तरह से इसमें प्रियास कर रहे हैं कि ताकि दोनों और का जो डवलप्मेंट है वो बहतर सो राज में जब से हमारी सरकार बनी है पिछले पंदरा सालों में जो काम रुके वे थे वो तेजगती से हो रहे हैं उसमें लगातार मेरे वरिश जितने भी हैं चाहे मुख्यमंत्री जी हो चाहे बिलाई की विधायक हो चाहे जिलाद देक्स हो सबका योगदान रहता है और ह साथ ही साथ इस शहर की विवस्थित बसाहट करना इस शहर को दुनिया के देश के नक्षे में अच्छी जगह पर ले जाना और उसके लिए जो जो भी काम होते हैं चाहे वो संदरी करन हो चौक चौराओं का हो सडकों का हो नालियों का हो बजारों का हो वो सारे काम चल रहे और इसमें हम लोगों का लगातार प्रयास जारी है चले हमारी शुपकामना है और आप न्यूज 18 किसे प्रोग्राम में शामिल हुए आपको बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों का और अब मैं हमारे न्यूज 18 चतीजगर के एडिटर मिस्टर अभिशेक शुक्ल से रिक्वेस्ट करूँगी प्लीज वि मंच पर आएं और स्मुरती चेने भीट करें हमारे अतिति को और हमारे सेशन को आगे बढ़ाते हुए मैं मंच पर आमंतरित करना चाहूँगी रिसाली नगर निगम सभापती श्री केशव बंचोर जी का इसके साथ है मैं मंच पर आमंतरित करती हूँ रिसाली नगर निगम की महापॉर शशी सिनह जी का शशी सिनह जी आपका स्वागत है न्यूज 18 की इस खास प्रोग्राम में केशो जी सभापती है, रिसाली नगाट निगाम के, उनका भी बहुत-बहुत स्वागत है, सबसे पहले सेशन की शुरुवात करेंगे, आप ही से, कैसी दिखते हैं कि एक ग्रहणी से लेकर सीधा आप मेर मनब शायर के प्रथम नागरिक बनी है, कैसे दिखते हैं किसे? मैं पहले घ्रहणी थी ग्रहणी से राजनिती के सफठर, काफी कठी मुचे लगा। सुरुवात में, पहले मैं दो बहुत बहुच बहुत दन्यवात में dissolquila धिटी हूं। किस तरह की योजना है आपकी चुकि बहुत असीम वहाँ पर काम करने के लिए बहुत एक ग्राउंड पड़ा हुआ है। केशो जी भी हमारे साथ में मौझूद हैं सभापती हैं आप अल्पकाल हुआ है बहुत समय नहीं हुआ रिसाली नगर निंगम को बने हुए फिर भी यह दी बात करें विकास की यह दी बात करें तो किस तरह का डेवलेपेंट हुआ है पहले और अभी में क्या अंतर देखते ह पहले स्वास सूधाओं के नाम से या तो रिसाली छेतर के लोगों को दुर्ग जीला अस्पताल जाना पड़ता था या सास्त्री अस्पताल आना पड़ता था सुपीला आज वहां तीस बिस्तर का अस्पताल रुवाबांधा में संचालित हो रहा है पैसी शिक्षा के मामल में सरकारी कॉलेज साइंस कॉलेज दूर्ग पड़ता था या फिर उताई जाते थे रिसाली छेतर के बच्चे इनको सास की महाविद्याले में अध्यन करना होता था आज नवीन शाषी महाविद्याले मरोदा मैत्रिवाग रोड में संचालित हो रहा है चलिए आपका देकर सम्मानित करें अब देखरें न्यूज 18 MP 36 गड़ के महामंच से बाड़ते 36 गड़ नवादुर को पावर्ट बाई रिलाएंस इंडस्ट्रीज आज के लिए बस इतना ही दीजे इजाजत नमस्कार